राय बरेली जुली के गदा गंज थानच शेत्र के सुदामपुर गाउन निवासी शिक्षक सुनील कुमार उसकी पत्नी पुनम भारती बेटी श्रिष्टी वा लाडो की हत्या करने वाले आरोपी चंदन को STF टीम ने शुकरवार गिरफतार किया था देरात पुलिस अधिक्षक अनूप सिंग ने प्रेस कॉनफेरेंस करचंदन की गिरफतारी की बात मीडिया को बताई थी प्रेस कॉन्फरेंस के बाद पुलिस टीम घटना में प्रियुक्त तमंचे और बाइक बरामत करने के लिए आरोपी को लेकर निकली थी मोहन गंच थानशेत्र के पूरे बिंदे नहर पटी के पास अचानक चंदन ने साथ चल रहे दरोगा मदन कुमार की पिस्तौल चीन पुलिस टीम पर फारिंग शुरू कर दे जवाबी कारवाई में पुलिस टीम ने चंदन के पैर पर गोली मार कर जख्मी कर दिया जख्मी चंदन को सामदाइक सास्ते केंदर में भरती कराया गया जहां उसका इलाज चल रहा है दिनांक 3-10-2024 को ठाना शिवरत्मगंज के ग्राम अभरवा भवानी में चार व्यक्तियों की गोली मार कर रहत्या कर दे गई थी इसके मुख्य अभिक चंदन विपर्मा को दिनांक 4-10-2024 को गिरफ्ता किया गया था अभिक्त से की गई पूश्टास के आधार पर अत्या में प्रियोक पिस्टल की ब्राउंगी है पुलिस वाजियो स्कूल लेकर गई थी इसी की दोरान उसके दोरा उपनीरी चेक मदन कुमार से पिस्टल चीन कर पुलिस पार्टी पर जांसमात्नी नियत से हमला किया गया पुलिस पार्टी दोरा बचाओं में खायर किया गया जिससे अभिक्त के दाहिने पैर में गोली लगी कमपोजिट स्कूल के शिक्षक उनकी पत्नी और दो बेटियों के हत्य रोपी चंदन वर्मा को STF ने शुकरवार दे रात लकनव आगरा एक्सप्रेस वे से गिरफतार किया है आरोपी की पास STF ने घटना में प्रियुक्त पिस्टल वबाईक बरामत की है आरोपी ने घटना को अंजाम देना सुईकार किया है उसका शिक्षक की पत्नी से प्रेम प्रसंग था इसलिए पूरे परिवार के हत्या कर दे STF के CEO ने बताया कि राय बरेली जिले के गदा गंज थानच शेतर के सुदामपुर गाउनिवासी शिक्षक सुनिल कुमार और उनकी पत्नी पुनम भारती बेटी स्रिष्टी वालाडो की ब्रहसपतिवार देर शाम शिवरतन गंज शेतर के अहरवा भवानी कस्वे में किरा जुटी थी लेकिन पुलिस गिरफतार नहीं कर पाई शुक्रवार देर रात पता चला कि STF ने उसे गिरफतार कर लिया है पहले पुलिस अफसरों ने गिरफतारी को लेकर चुपी साधी लेकिन देर रात बताया कि STF ने उसे पकड़ लिया है चंदन ने STF को बताया कि शि में इलाज हुआ था पुनम भारती ने जब चंदन के खिलाब चिड़कानी ऐसी एस्टी एक्ट के तहट केस्ट दर्च कराया था तो वो तनाव में आ गया ऐसे में उसने जान देने की नियत से जहरीला पदार्थ खा लिया था हालत विगड़ने पर परिजनों ने उसे जलास पताल भरती कराया था जहां से उसे एमस रेफर कर दिया गया था चिड़कानी की घटना के दौरान पुलिस की पूछताच में उसने खुद को बेकसूर बताया था कहा था कि उसके खिलाफ गलत केस्ट दर्च कराया गया उसने क कोई छेड़कानी नहीं की है सियो सदर अमित सिंग ने बताया कि चंदन के खिलाफ केस दर्च करके कोट में चार्जर शीट दाखिल कर दी थी पुलिस के अनुसार चंदन ने ताबर तोड़ पारिंग कर शिक्षक उसकी पतनी और दो बेटियों की हत्या की चारों को साथ ग मारने के दोरान उसने एक मैगजीन खाली कर दी और दूसरी भी लोड कर उससे भी फारिंग की वहीं शुक्रबार को एस पी हरेंदर प्रताप ने महस साथ खोका बरामद होने की पुष्टी की उन्होंने बताया कि पिस्टल से गोलिया चलाई गई मौके से एक मैगजीन एक जिन्दकार तोस वसात खोके बरामत हुए हैं उनका दावा है कि घटनों को अकेले चंदर नहीं अंचाम दिया वो बुलिट से आया था चंदर ने शिक्षक परिवार को बचाओ का कोई मौका नहीं दिया उसने अंधा धुंद गोलिया बरसाएं और भाग निकला घटना के जीने की तरब भागने की कोशिश की जहां उसका शब पड़ा मिला घटना इस्तल से महस 15 मीटर की दूरी पर जनरल स्टोर संचालित करने वाले अंबरेश जैसवाल ने बताया कि हम दुकान पर थे अचानक फाइरिंग हुई तो पहले लगा कि मंदिर में कारिक्रिम के चलत चारों के शब पड़े थे पास ही कार्तूस के नवकों के पड़े थे वीडियो डेस्क अमरुजाला.com लाइक करें